नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जाने वाले वर्ल्ड कप का महामुकाबला कुछ ही घंटों में शुरू होने वाली है और इस महामुकाबला के शुरू होने से पहले ही भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने ऑस्ट्रेलिया के सुपड़ा साफ करने के लिए खतरनाक प्लेइंग इलेवन का ऐलान कर दिया है। रोहित शर्मा ने इससे पहले भी ऑस्ट्रेलिया को धूल चटाने के लिए प्लेइंग इलेवन घोषित कर दिया था, लेकिन दोस्तों शुभमन गिल के बीमार पड़ जाने के बाद शुभमन गिल को टीम से बाहर करना पड़ा और भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा सदमे में आ गए थे और चीफ सेलेक्टर से घंटों माथापेची करने के बाद अब आखिरकार ऑस्ट्रेलिया जैसे मजबूत टीम को कुचलने के लिए रोहित शर्मा ने भारतीय टीम में ऐसे ऐसे खतरनाक बल्लेबाज और गेंदबाजों को शामिल किया है, जिसे देखकर कंगारू टीम के कप्तान पैट कमिंस सहित पूरी टीम को पहले से हार का डर सताने लगा है। भले ही शुभमन गिल ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपना पहला वर्ल्ड कप से बाहर हो गए हैं, लेकिन दोस्तों उसके बाहर होते ही एक ऐसे भूखे शेर को भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन में शामिल कर लिया गया है जो शुभमन गिल की कमी को पूरी तरह पूरा करेंगे। तो दोस्तों आइए जानते हैं वह कौन सा खिलाड़ी है जो शुभमन गिल के जगह ओपनिंग करने के लिए टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने जगह दिया है। लेकिन दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि यह मैच भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आठ अक्टूबर दिन रविवार को चेन्नई के चेपक क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा और इस मुकाबले का टॉस भारतीय समय अनुसार दोपहर एक बजकर तीस मिनट में होगा। वहीं मैच का पहला गेंद दोपहर दो बजे फेंका जाएगा। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले जाने वाले मैच के लिए भारतीय टीम की शुरुआत हमें रोहित शर्मा और ईशान किशन करते नजर आएंगे, क्योंकि दोस्तों शुभमन गिल डेंगू की वजह से अनफिट हैं, इसलिए इसे कुछ समय के लिए टीम इंडिया से बाहर कर दिया गया है और अभी कुछ दिन तो शुभमन गिल को प्रैक्टिस सेशन से भी बाहर कर दिया गया था। लेकिन दोस्तों ज्यादा चिंता करने की बात नहीं है और अगले मुकाबले के लिए शुभमन गिल फिट हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रोहित शर्मा और ईशान किशन ही पारी की शुरुआत करते नजर आएंगे। अभी हाल में ही दोनों ही रोहित शर्मा और ईशान किशन का फॉर्म जबरदस्त चल रहा है। शुभमन गिल के नहीं होने पर भी भारतीय टीम को अच्छी शुरुआत मिल सकती है, क्योंकि दोस्तों ईशान किशन भी कई मौका में ओपनिंग करते हुए अच्छी पारी खेलकर टीम इंडिया को मजबूत स्थिति में ले गए हैं और यह ओपनर भी करते हैं। तो दोस्तों पहले मुकाबला के लिए रोहित शर्मा और ईशान किशन ही हमें खेलते हुए नजर आएंगे। वहीं इसके अलावा तीसरे नंबर पर दुनिया का नंबर वन बल्लेबाज किंग कोहली पारी को संभालेंगे। जी हां दोस्तों, तीसरे नंबर पर विराट कोहली ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलेंगे और विराट कोहली को ये पिच काफी सूट भी करती है। ऐसे में विराट कोहली से अच्छी पारी की उम्मीद की जा रही है और कोहली अपनी पुरानी लय में भी वापस आ चुके हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि विराट कोहली ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों पर जमकर रनों की बारिश करेंगे। विराट कोहली के अलावा चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर को मौका दिया गया है। दोस्तों श्रेयस अय्यर ने चौथे नंबर पर काफी अच्छी बैटिंग करते हैं और श्रेयस अय्यर इंजरी से आते ही कमाल का लय को प्राप्त किया है। उनका बैटिंग देखकर ऐसा लगता है कि कभी इंजरी हुआ ही नहीं है और यही परिणाम है कि भारतीय टीम के चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर को मौका दिया गया है। उसके बाद पांचवें नंबर पर टीम इंडिया के विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में के एल राहुल को मौका दिया गया है, क्योंकि दोस्तों के एल राहुल का फॉर्म दो हज़ार तेईस में बहुत जबरदस्त चल रहा है और एशिया कप में शतक जड़ने के बाद के एल राहुल का कॉन्फिडेंस लेवल और भी बढ़ गया है। और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ के एल राहुल कप्तानी भी किया था, जिसमें तीन ओ डी आई सीरीज के मैचों में दो एक से कब्जा भी किया था। और उसके बाद रोहित शर्मा ने छठवें नंबर पर ऑस्ट्रेलिया को कुचलने के लिए टीम इंडिया के उप कप्तान हार्दिक पांड्या को जगह दिया है और हार्दिक पांड्या टीम का नंबर वन ऑलराउंडर भी है, जो गेंद और बल्ले दोनों से ही खतरनाक प्रदर्शन करते हैं। बल्ले से लंबे लंबे शॉट और गेंद में तेज तर्रार गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इस मुकाबले में हार्दिक पांड्या से काफी उम्मीद है कि वे कमाल करके दें। वहीं सातवें, आठवें और नौवें नंबर के लिए रोहित शर्मा ने तीन प्रमुख स्पिनर को मौका दिया है, क्योंकि दोस्तों चेन्नई के चेपक स्टेडियम की पिच स्पिनर को काफी सपोर्ट करती है, इसलिए भारतीय टीम तीन स्पिनर के रूप में रविंद्र जडेजा, रविचंद्रन अश्विन और कुलदीप यादव को ऑस्ट्रेलिया टीम की बल्लेबाजों को अपनी फिरकी की जाल में फंसाने के लिए मैदान पर उतारने वाली है। रविंद्र जडेजा और आर अश्विन तो टीम के प्रमुख ऑलराउंडर हैं, जो टीम को जब जब जरूरत पड़ती है बल्ले से तब तब इन दोनों ने अच्छी खासी बैटिंग करके दिया है। वहीं दसवें और ग्यारहवें नंबर पर टीम में दो प्रमुख तेज तर्रार गेंदबाजों को शामिल किया गया है, जो अभी खतरनाक फॉर्म में चल रहे हैं। दसवें नंबर पर मोहम्मद सिराज खेलते नजर आएंगे। मोहम्मद सिराज की जलवा तो आपने एशिया कप दो हज़ार तेईस में देखा ही होगा, अच्छे अच्छे बल्लेबाजों की कमर तोड़ते हुए और विशेषकर फाइनल में श्रीलंका को अच्छी तरह सबक सिखाया था। वहीं ग्यारहवें नंबर पर टीम के यॉर्कर के जादूगर और death over specialist Boom Boom Bumrah खेलते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रोहित शर्मा ने इसी प्लेइंग इलेवन के साथ आठ अक्टूबर को मैदान में उतरने वाली है।